माँ, कुछ ज़्यादा ही सिर चढ़ा रखा है आपने भाभी को। अभी तो घूमने गई थी, फिर से जाने की क्या ज़रूरत थी। क्या बात कर रही हो कोमल, नई नई शादी है, दोनों की थोड़ा समय साथ बिताएंगे तभी तो एक दूसरे को जान पहचान पाएंगे। माँ, आप कुछ समझती नहीं, इतना सिर मत चढ़ाओ बहू को, पछताओगी। चल छोड़ इन बातों को, मुझे कुछ काम है, मैं बाद में बात करती हूँ बेटा। इतना कहकर आशा जी ने फोन रख दिया। आशा जी का छोटा सा परिवार था, पति विनोद जी और दो बच्चे, बड़ी बेटी कोमल और छोटा बेटा विकास। कोमल विकास से बड़ी थी और उसकी शादी भी पहले हो गई थी। विकास की शादी कुछ महीनों पहले तानिया से हुई थी। तानिया एक बहुत ही प्यारी लड़की थी। आशा जी भी तानिया को बहुत प्रेम से रखती। कोमल को भी तानिया बड़ी ननद का मान सम्मान देती, लेकिन कोमल खुद को बड़ी ननद होने का दंभ रखती। कोमल घर की अकेली बेटी और पहली संतान थी, सो अपने पिता का सब दुलार पाया, जिसके कारण तेज स्वभाव और मुंहफट हो गई थी। कोमल के स्वभाव से आशा जी बहुत चिंतित रहती। कोमल का ससुराल भी उसी शहर में था, तो अक्सर मायके आती जाती रहती। जब भी कोमल घर आती या तो अपनी माँ को सास होने का एहसास करवाती, कहती सास हो सास की तरह रहो। उधर तानिया से पूछताछ शुरू कर देती, जैसे तानिया दिन भर क्या करती रहती हो। अगर तानिया कुछ बताती तो उसमें नुक्स निकालने लगती। एक बार तानिया ने घर के डेकोरेशन में कुछ चेंज किए, जिसकी सबने तारीफ की, लेकिन प्रिया जब घर आई तो आते ही शुरू हो गई, एक ऐसे कलर के पर्दे लाई है तानिया, बिल्कुल मैचिंग नहीं है दीवारों से, मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है ऐसे कलर। तानिया तुम्हारी चॉइस तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती। कोमल के ऐसे व्यवहार से तानिया भी चिढ़ सी जाती, लेकिन बड़ी ननद का मान मायके में कम न हो ये सोचकर चुप रह जाती। आशा जी सब देख सुन बेहद परेशान होती रहती। इतनी प्यारी बहू को अपनी बेटी के उदंड व्यवहार से वो खोना नहीं चाहती थी। आशा जी जानती थी तानिया संस्कारी लड़की है, इसीलिए अपनी ननद की सारी नाजायज बातें बर्दाश्त कर रही है। लेकिन जिस दिन ये सब्र टूटा उस दिन ये घर टूटना भी तय था। आशा जी समझ गई थी अब कोमल को रोकना ही होगा, वरना देर हो जाएगी। कुछ दिनों बाद विकास के जन्मदिन का अवसर आया। तानिया बहुत खुश थी, शादी के बाद पति का पहला जन्मदिन था। सासू माँ से पूछा तो उन्होंने भी कह दिया जैसे दिल करे वैसे जन्मदिन मनाए। तानिया बहुत मन से तैयारियों में जुट गई थी। आशा जी से सलाह कर सुबह सत्यनारायण की पूजा की और शाम को कुछ करीबी रिश्तेदारों के साथ साथ अपनी ननद को भी सपरिवार आने का निमंत्रण भेज दिया। तानिया ने जन्मदिन के लिए तैयारियों में लगी अपनी बहू को अकेली परेशान होता देख आशा जी ने सोचा अगर कोमल को बुला लेती तो तानिया की थोड़ी मदद हो जाती।
ये सोच आशा जी ने कोमल को फोन लगाया। कैसी हो कोमल? मैं सोच रही थी कल विकास के जन्मदिन पे तो तुम आ ही रही हो, लेकिन अगर सुबह थोड़ा जल्दी आ जाती तो थोड़ी मदद हो जाती। तानिया की वैसे तो काफ़ी कुछ तैयारी हो चुकी है, साथ में काम वाली भी लगी है, लेकिन सुबह पूजा का प्रसाद और पंडित जी के भोजन में तानिया को मदद की ज़रूरत पड़ेगी। मेरी भी तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए तुम जल्दी आ जाती तो मदद मिल जाती तुम्हारी भाभी को। अब इतना कुछ करने को किसने कहा था तानिया को? और जब सोच ही लिया है तो फिर इतनी गर्मी में मुझसे नहीं होगा कोई काम वाम। और माँ, आप भी ना, आपकी बहू क्या दस लोगों को खाना भी नहीं बना सकती जो आपने मुझे फोन कर दिया। वाह, बहू से इतना मोह और खुद की बेटी से जरा भी मोह नहीं आपको माँ। कोमल की बातें सुन आशा जी दंग रह गई। कैसी बातें कर रही हो कोमल, तुम्हारे भाई का जन्मदिन है और तानिया ने नहीं कहा तुम्हें बुलाने को। ये मैंने खुद अपनी मर्जी से तुझे फोन किया है। और रही बात इतना कुछ करने की, तो अगर तानिया अपने पति का जन्मदिन बढ़िया से मनाना चाहती है तो इसमें बुराई क्या है। और कोमल, अगर भूल गई हो तो याद दिला दूं, पिछले महीने जब तेरी सासू माँ हॉस्पिटल में थी तब तानिया ही थी जो सुबह शाम टिफिन भर भर के खाना हॉस्पिटल भिजवाती थी, वो भी बिना चेहरे पे सिकन लाए। वाह माँ, आप तो बहू के गुणगान में लग गई। माना तानिया ने खाना भेजा था तो ये तो फर्ज है उसका, आखिर बड़ी ननद हूँ उसकी। कोमल तैस में आ अपनी माँ से बहस करने लगी। भाभी के फर्ज तो तुझे खूब मालूम है कोमल, लेकिन कभी ननद के क्या फर्ज होते हैं ये भी याद कर लिया कर। देख कोमल, माँ हूँ तेरी, इसीलिए तेरी हर बदतमीजी को बर्दाश्त भी कर लूंगी और गलती को माफ भी, लेकिन ये हमेशा याद रखना तानिया भाभी है तेरी और वो सिर्फ एक सीमा तक ही तेरी बदतमीजी को बर्दाश्त करेगी। मेरी बहू बहुत संस्कारिक लड़की है, परिवार जोड़ना उसे आता है और मैं नहीं चाहती कि तेरी नादानियों के कारण तेरा मायका छूट जाए। मेरी बात हमेशा याद रखना कोमल, मायका सिर्फ माँ से नहीं होता, भाभी से भी होता है। इसीलिए मेरी बात गांठ बांध लो, अपने रिश्ते कभी भी अपनी भाभी से मत बिगाड़ना, वरना मेरे बाद मायके को तरस जाओगी। तानिया जैसी भाभी लाखों में एक होती हैं। जब अपनी भाभी की इज्जत करोगी तो भाई भाभी दोनों का स्नेह पाओगी। अगर भाभी के कुछ कर्तव्य होते हैं अपनी ननद की तरफ तो क्या नंदों के कोई फर्ज नहीं होते मायके की तरफ? अगर अधिकार जताना जानती हो तो फर्ज निभाना भी सीख लो कोमल, तभी मायके का सुख मिलेगा। कोमल को डांट दुखी मन से आशा जी ने फोन रख दिया। अगले दिन तानिया सुबह उठ पूजा की तैयारियों में लग गई। आशा जी भी अपनी बहू की मदद करने लगी। तानिया के बार बार मना करने पे भी आशा जी अपनी बहू की सहायता कर रही थी। तभी दरवाजे की घंटी की आवाज आई। देखा तो कोमल खड़ी मुस्कुरा रही थी। अरे दीदी, आप इतनी सुबह क्यों? तानिया, क्या मैं सुबह नहीं आ सकती? मैंने सोचा कुछ मदद कर लूं।
अपनी भाभी की, सो चली आई सुबह ही। आप क्यों परेशान हुई दीदी, लेकिन अच्छा ही हुआ आप आ गई। आपके हाथों का पुलाव बहुत अच्छा बनता है, आप ही बनाना दीदी। अपनी ननद को यूं अचानक आया देख तानिया बेहद खुश और उत्साहित हो उठी। आशा जी भी अपनी बेटी में आए इस बदलाव को देख खुश हो गईं। अपनी माँ से नजरें मिलते ही आंखों ही आंखों में कोमल ने माफी मांग ली और मुस्कुरा कर आशा जी ने कोमल से कहा, देर आए दुरुस्त आए, और दोनों माँ बेटी खिलखिला कर हंस पड़ी। तो दोस्तों, आप लोग को मेरी छोटी सी और प्यारी सी कहानी कैसी लगी? अगर पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.